नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मोस्ट वेलकम है मेरे इस चैनल पर। मैं हूं Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष और एडिशनल बातें। तो लवली friends, आज इस video में मैं आपको बताना चाहता हूं कि गाड़ियां लेने का सबसे अच्छा मुहूर्त कौन सा है। जी हां, आज आपको इस तरीके से मुहूर्त बताऊंगा कि आप जो है स्वयं से डिसाइड कर पाओगे कि कौन से दिन हमें गाड़ी लेनी चाहिए, चाहे वो साइकिल ही क्यों ना हो बच्चे के लिए या अपने लिए, चाहे वो कार्स हो, मोटरसाइकिल्स हो, स्कूटीज हो या अदर व्हीकल्स, जो भी आप लेना चाहते हो वो किस मुहूर्त पर लेना चाहिए, कब आपके लिए शुभ रहेगा, शुभ फलदायी रहेगा। क्योंकि दोस्तों कुछ भी, कोई भी गाड़ियां जब हम लेते हैं तो उससे हमारी एक्सपेक्टेशन होती है कि वो हमारे लिए शुभ हो, उसके आने से और भी चीजें हमारे घर में आती रहें, बरकत होती रहे और खास तौर पर हमारा शरीर जो है स्वस्थ रहे, कोई किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हमारे साथ क्रिएट ना हो। तो इसके लिए आपको मैं बहुत सरल तरीके से बता रहा हूं और स्वयं आप जो है इस तरीके के मुहूर्त जो है बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इसमें जो है कुछ चीजें हमें ध्यान रखने योग्य है और वो इस प्रकार से है कि वार, पक्ष, टाइम और कुछ संयम नियम, ये चार चीजें आपको ध्यान रखनी है। अगर ये चार चीजें आपने सही तरीके से दिमाग में रख करके अगर आपने समय निकाला तो आप जो है जो भी गाड़ी, व्हीकल्स कोई भी अगर आप ले, लेंगे तो उससे आपको शत प्रतिशत जो है बहुत अच्छा लाभ जीवन में मिलेगा और बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि महीने में दो पक्ष होते हैं, एक होता है कृष्ण पक्ष और एक होता है शुक्ल पक्ष। तो हमेशा शुक्ल पक्ष को ही डिसाइड करें, शुक्ल पक्ष को ही चुनें, शुक्ल पक्ष में ही लेना है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखिएगा। और यदा कदा अगर शुक्ल पक्ष में ना हो पाए, कृष्ण पक्ष में ही लेना है, तो उसके लिए विशेष वारों का चयन आपको करना पड़ेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको शुक्ल पक्ष का ध्यान रखना है। कभी भी आप ले सकते हैं लेकिन शुक्ल पक्ष को आपको ध्यान रखना है। शुक्ल पक्ष में जो वार है उसके बाद वारों का ध्यान रखना है। हमेशा वार जो है वो सौम्य वार ही ग्रहण करें। सौम्य वार कौन से? जैसे कि सोमवार हो गया, बुधवार हो गया, गुरुवार और शुक्रवार, ये चारों वार जो है, इन चारों वारों में से कोई भी वार आप जो है गाड़ी लेने के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं शुक्ल पक्ष में इन इन वारों को, क्योंकि ये सौम्य वार हैं। अगर इनमें से कोई वार अगर आपकी कुंडली में इस इनसे संबंधित कोई भी ग्रह अगर वीक है तो भी ये वार जो हैं आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, आपको शुभता ही प्रदान करेंगे, क्योंकि इनका नेचर है शुभता प्रदान करना, शुभता, शुभत्व देना, तो ये शुभत्व देंगे ही देंगे। अब दोस्तों शुक्र शुक्ल पक्ष के अंतर्गत जो तीन बार बच गए, जैसे कि रविवार, मंगलवार और शनिवार, ये तीनों वारों में से किसी बार में भी आप जो है डिसाइड कर सकते हैं गाड़ी लेने के लिए दिन। लेकिन इसमें होता यह है कि ये जो वार है ये काफी हार्ड है, जैसे सूर्य, मंगल और शनि, तो इन तीनों वारों को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना होगा कि ये तीनों जो वार हैं, जैसे शनिवार है शनि का वार है, रविवार है सूर्य का वार है और मंगलवार मंगल का है। तो ये तीनों ग्रह हैं। अगर ये तीनों में से कोई भी वार अगर आप ग्रहण कर रहे हैं तो उसका उस से संबंधित, जैसे कि शनि, सूर्य और मंगल, इन तीनों को आप देख सकते हैं। इनमें से एक को भी आप देख सकते हैं कि मेरी कुंडली में ये ग्रह कैसा है। जैसे कि शनि है, कई लोग जो है शनिवार को ही गाड़ियां लेते हैं, कई रविवार को ही लेते हैं और कई जो है मंगलवार को ही लेते हैं। उसका कारण यह है कि इनमें से ये तीनों ग्रह जो हैं या इनमें से एक ग्रह जिस बार को ले रहे हैं वो ग्रह निश्चित तौर पर उनकी कुंडली में अच्छा है, सशक्त है, शक्तिशाली है और अच्छी सिचुएशन में है। अगर वो ग्रह जैसे कि शनि ही है, अगर सच्ची अच्छी सिचुएशन में है तो उस बार को, शनिवार को आपको गाड़ी लेने से कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर शनि वीक है, शनि एग्रेसिव नेचर का है, शनि क्रूर है, तो आपको जरूर जो है उस गाड़ी से नुकसान होगा। शरीर को भी नुकसान हो सकता है, गाड़ी को भी नुकसान हो सकता है, या गाड़ी आते ही बहुत सारी चीजें खराब हो जाएंगी। तो ये ध्यान रखिएगा, रविवार, मंगल और शनि, इन तीनों के हिसाब से अगर आप इनमें गाड़ी लेते हैं और हो सके तो इनको अवॉइड ही कर, करिए तो ज्यादा बेटर रहेगा। लेकिन दोस्तों दूसरा जो है यहां पर जो बात आती है वो ध्यान रखने वाली बात है, और वो ये है कि अगर आपको लगता है जैसे कई लोगों को इस चीज का भान होता है, नॉलेज होता है कि मेरे सातों वारों में से सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, इन सातों वारों में से कौन सा वार आपका सबसे अच्छा रहता है। अगर इसका नॉलेज आपको है, क्योंकि फील करता है आदमी, जिंदगी जी रहा है लाइफ में तो पता लगता है कई बार आ, कई लोग जो है नोटिस करते हैं कि हमारा शनिवार बहुत अच्छा रहता है, बुधवार, शुक्रवार, जो भी वार आपका सबसे अच्छा रहे और आपको लगे ये वार मेरा बहुत बढ़िया जाता है, तो उस वार को सिलेक्ट करें। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मुहूर्त है, क्योंकि अगर उस बार को आप सिलेक्ट करेंगे तो वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिट को देगा, बेनिफिशियल होगा वो दिन। दूसरा, यहां पर इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि उस दिन का चंद्रमा, आपने वार पक्ष सेलेक्ट कर लिया, दिन सेलेक्ट कर लिया, यानी कि वार सेलेक्ट कर लिया, और अब आपको उस दिन का चंद्रमा भी देखना है। चंद्रमा आप कैसे देखेंगे? या तो किसी पंडित जी को आप पूछ सकते हैं कि आज का चंद्रमा कौन कौन सी राशि पर है, या उस दिन का चंद्रमा कौन सी राशि पर है, या फिर स्वयं से पंचांग में आप देख सकते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं प्ले स्टोर पर, तो आप वहां पर देख सकते हैं कि चंद्रमा आज कौन सी राशि पर है। अगर चंद्रमा, दोस्तों आपको यह देखना है कि चंद्रमा, आपका जो चंद्रमा है आज का, वो छठवें घर में नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको जो है उस दिन नुकसान दे सकता है। चंद्रमा को चेक करने के लिए सबसे बढ़िया है कि अपनी राशि को कुंडली के लग्न में बिठा दीजिए, फर्स्ट हाउस में, और वहां से देखिए कि कौन सी राशि पर आज चंद्रमा है, तो वो छठवां, आठवां और बारहवां नहीं होना चाहिए। अगर ये तीनों है तो इनको अवॉइड कर दीजिएगा, और उसके अदरवाइज आप कहीं पे भी चंद्रमा ले सकते हैं, क्योंकि चंद्रमा का बहुत मुख्य रोल है इसमें। चंद्रमा आपके, आपका प्राण है, आपका मन है, और चंद्रमा आपकी समृद्धि है, सुख है चंद्रमा। इसलिए चंद्रमा को यहां पर विशेष रूप से ध्यान किया जाता है, और चंद्रमा यदि 6, 8, 12 में नहीं है तो उस दिन को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अब मैं आपको टाइमिंग बताने जा रहा हूं कि टाइमिंग क्या होनी चाहिए जब आपकी गाड़ी शोरूम से बाहर आए, आपके घर को आए। यदि आपने सोमवार सेलेक्ट किया है तो सोमवार को आप ध्यान रखिएगा कि 9 बजे के बाद कभी भी आप गाड़ी को लेके आ सकते हैं, सुबह के 9 बजे के बाद। उसी तरीके से यदि मंगल आपने सेलेक्ट किया है तो मंगलवार को आपको आपका जो समय है वो तीन बजे के बाद यानी तीन बजे से और साढ़े चार बजे दिन तक ये समय आपको अवॉइड करना है, इसमें नहीं लेके आना है। इसके बाद आप कभी भी लेके आ सकते हो। उसके बाद बुध की बात करेंगे। यदि बुधवार आपने सेलेक्ट किया है तो 12 से और साढ़े बारह, बारह से और साढ़े बारह के बीच में ये आप, ये टाइम आपको अवॉइड करना है दिन का, और उसके बाद आप कभी भी गाड़ी लेके आ सकते हैं। बृहस्पतिवार को डेढ़ बजे से लेकर के और तीन बजे तक का समय आपको अवॉइड करना है, उससे पहले या उसके बाद आप गाड़ी शोरूम से निकाल सकते हैं। शुक्रवार को दस बज के तीस मिनट से लेकर के और बारह बजे तक आपको अवॉइड करना है, बारह बजे के बाद ही आपको गाड़ी निकालनी है शोरूम से। उसके बाद में शनिवार, शनिवार को नौ बज कर के यानी नौ बजे से और साढ़े दस बजे तक ये टाइम आपको अवॉइड करना है, इस टाइम पे नहीं लानी गाड़ी, उसके बाद ही लेके आए तो आपके लिए शुभ रहेगा। रविवार अगर आपने सेलेक्ट किया है, संडे अगर आपने सेलेक्ट किया है, तो दोस्तों मोस्टली लोग जो है संडे को प्रेफर करते हैं, संडे उनके लिए सुटेबल होता है। तो आप ध्यान रखिएगा कि गाड़ी को मॉर्निंग यानी 10 बजे के बाद कभी भी लेके आ सकते हैं और 4:30 से लेकर के शाम के 6 बजे तक, 4 बजे के बाद गाड़ी को ना लेके आए। 4 बजे से पहले पहले ही, और हो सके तो 10 से 12, 11, 12 के बीच में ही आप गाड़ी को लेके आए संडे के दिन, तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। अब आपको मैं बता देता हूं, कई लोग जो है ये टाइम सुटेबल नहीं हो पाता, ये जो टाइम्स मैंने बताए हैं सभी बारों के, अगर इनमें से कोई आप सेलेक्ट कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपको मैं एक मुहूर्त बता रहा हूं, सबसे बढ़िया मुहूर्त वो है अभिजीत मुहूर्त, जो प्रतिदिन रहता है, और अभिजीत मुहूर्त सबसे बढ़िया है दिन का। तो आप दिन कोई भी सिलेक्ट कर लें जो मैंने आपको बताया उसके अकॉर्डिंग, और समय यदि नहीं निकल पा रहा है इसमें तो आप जो है दिन के ग्यारह चालीस से ग्यारह बज के चालीस मिनट से लेकर के और बारह बज के चौबीस मिनट के बीच में, ग्यारह चालीस से बारह चौबीस के बीच में आप जो है कभी भी गाड़ी को शोरूम से बाहर निकाल सकते हैं। यही मुहूर्त होता है जब वो गाड़ी आप लेके आते हैं। कई बार ऐसा होता है कि समय आगे पीछे हो जाता है, तो इसी समय पर भले ही पेपर वर्क आप करते रहिए, पेपर वर्क चलता रहेगा शोरूम में, लेकिन आप जो है गाड़ी को इस टाइम पर शोरूम से बाहर निकाल लीजिए और चाहे तो बाहर खड़ी कर सकते हैं तब तक के लिए।
और एक मुख्य चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है, जब भी ये मुहूर्त आप निकालें तो इसमें पंचक का जरूर ध्यान रखिए। पंचक नहीं होने चाहिए। महीने में 5 दिन पंचक रहते हैं तो पंचक का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और क्योंकि पंचकों में नया, नई गाड़ी हो चाहे नई वस्तु है, ये खरीदना वर्जित होता है, इसलिए पंचक का आप ध्यान रखिएगा, पंचक को अवॉइड कर दीजिएगा। और दोस्तों मुख्य बात जो संयम और नियम की बात मैंने करी थी वो ये है, जब भी गाड़ी को लेके आए घर की तरफ, जब आप चलें शोरूम से, तो हमेशा कोशिश करें कि गाड़ी को लेकर के आप किसी सिद्ध पीठ की तरफ जाएं, जैसे माता के मंदिर, कोई सिद्ध माँ का मंदिर हो, हनुमान जी का हो, जहां भी आपकी श्रद्धा हो, या भगवान लक्ष्मी नारायण का मंदिर हो, तो ऐसे सिद्ध स्थान पर गाड़ी को सबसे पहले ले जाएं शोरूम के बाद। और ले जा करके, आजकल तो शोरूम में ही नारियल इत्यादि का हो जाता है, लेकिन अगर ना हो तो मंदिर में जो है जा करके पूजा आराधना करके और उसके बाद जो है पंडित जी से का आशीर्वाद लेना बहुत मस्ट है, बहुत ज़रूरी है। तो ब्राह्मण का आशीर्वाद जरूर लें। जब ब्राह्मण आशीर्वाद देंगे तो आप फलोगे फूलोगे। और उसी तरीके से वहां से पूजा करवा करके और उसके बाद जो है गाड़ी के चारों टायरों में आपको नींबू रखने हैं वहां से जब चलेंगे, और राइट फ्रंट वाले के फ्रंट वाले टायर में राइट जो फ्रंट का है उसके नीचे नारियल आपको रखना है, कच्चा नारियल, और उसके ऊपर गाड़ी चढ़ाते हुए जो है घर को लेके आनी है। इस प्रकार से ये मुहूर्त आपके लिए बहुत शुभ रहेगा और बहुत अच्छा रहेगा। यदि फिर भी अगर आपको परफेक्ट तरीके से मुहूर्त निकलवाना है तो उसके लिए आप, या कुंडली एनालिसिस करवानी है तो उसके लिए आप हमारी वेबसाइट astrologer Sunil Shastri dot com पर विजिट करके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और हमें कॉल कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।